नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आशा करती हूँ कि अच्छे होंगे आप सब आज हम आपको थाइराइड होने से संबंधी ते सभी दस महत्व पूरुर सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को अब आपका प्रस्न एक थाइराइड का सरीर पर क्या असर पड़ता है आपका प्रस्न दो थाइराइड होने पर क्या खाना जहर बन जाता है आपका प्रस्न तीन है क्या थाइराइड एक जान लेवा बिमारी होती है आपका प्रस्न चार थाइराइड सरजरी करने में कितना खर्च कैसे होता है कि लात creepy का शुलाई आता है आपका Π साथ थाइराय डिए करना चाहिए आपका प्रस्ण फाइरायड आध पर पड़ता है आपका उतर है ताइराइड का सीधा असर मेटाबोलिज्म पर पड़ता है जिसका मुख्यकाम सरीर को किर्यासिल रखना है ताइराइड की तीति में यह कम हो जाता है और इस बीमारी से फिरित कम जोर महसूस करता है जिससे उसकी रोग प्रतिरोधक छमता पर असर पड़ता है आपका प्रस्न दो है ताइराइड होने पर क्या खाना जहर बन जाता है आपका उतर है सोया भीन और उससे बनी चीज़े भी ताइराइड के मरेजों को नहीं खाने चाहिए जैसे कि सोया चाप, सोया बढ़ी या फिर सोया मिल्द विसे सक्वियों की माने या फिर उससे बनी चीज़ों को सेवन करने से भी ताइराइड का खत्रा बढ़ जाता है चावल ब्रेड और पास्ता में गुलूटेन मौजुद होता है यही गुलूटेन थाइराइट के मरीजों के लिए हानिकार को होता है वही गेहों और जो के अलावा बाकी साबुत अनाजों में पाया जाने वाला गुलूटेन एक तरह का प्रोटीन होता है यही प्रोटिन थाइराइड हार्मोन को अनियमित कने के लिए जिम्यदार होता है इसके अलावा धूम्रपान तिलकोहल आधी नसीले पदार्थों से बचें चीनी एक्त खादे पदार्थ और अधिक फैट वाले खादे पदार्थ जैसे पास्ता ब्रेड बर्नर के पेश्टी बाबंद खादे पदार्थ आधी का सेवन नहीं करना चाहिए आपका प्रसने तीन है क्या थाईराइड एक जान लेवा बिमारी होती है आपका उतर है थाईराइड एक बरंती होती है जो हमारे गले में आगे की हिसे में मौझूद होती है थाईराइड कैंसर एक आम कैंसर नहीं है इसके अधिकांस पर तो लोजिकल प्रकारों में रोग निरोधी उपचार के बाद अच्छी सक्रियता और समग्र परड़ाम होते हैं यह तीसरी से चौती स्टेज में काफी खतरनागों होता है वैसे इसका इलाज संभव है और मरेज को ठीक किया जा सकता है आपका प्रस्ण चार, थाराइब सरजरी करने में कितना खर्च है? आपका उत्तर है थाराइब के ईलाजिका सरवत्तन तरीका ठायरोई डेक्टमी सरजरी है लेकिन जब बोई डेक्टर किसी ब्यक्ती को इस सरजरी को कराने की सला देते हैं तो उस समय उसकी मन में यह सवाल इसके लिए इसका उत्तर काफी माइने रखता है क्योंकि इसका यसर उसकी आर्थिकित्ता पर पड़ता है संभवत अधी कांच लोग इसे एक महंगी प्रक्रिया समझते हो और इसी कारण वे इसे न करा पाएने की यदि उन्हें या पता हो कि एक किफायती प्रक्रिया है जिस कि यौसतन लागत मादरा की हजार से एक लागती है तो सायते वे इस गले की विमारी से निजात पा सकते हैं आपका प्रस्ण पांच है थाइराइड का घरेलू इलाज क्या हो सकता है आपका उत्तर है प्रति दिन दूद में हल्दी पाका कर पीने से भी थाइराइड का उपचार होता है खाली फेट लोगी का जूस पीने से थाइराइड रोग में उत्तम काम करता है या रोग को करता है थायरायट के गरेलों उपचार में नैयमित रूप से अराम पहुचाता है क्योंकि अलसी में परियामत मात्रा में एमेगा थीन पाया जाता है ओमेगा 3 थायरायट के कारियां को नियंतित करने में मदद करता है इसलिए ताइराइड के रोगियों को कोपिंग ओयल के रूप में नारियल तेल का इस्तिमाल करना चाहिए आपका प्रस्ण च्छह है थाइराइड होने का प्रमुक कारण क्या होता है आपका उतर है अधिक तनाव पूर जीमन जीने से थाइराइड हर्मोन की सक्रियता पर असर पड़ता है। आहार में आयोडेन की मात्रा कम या ज्यादा होने से थाइराइट गरंतिया विशेश रूप से प्रभावित होती है या रोग अनुवांसिक भी हो सकता है यदि परिवार के दूसरे सदस्यों को भी यह समस्या रही हो तो परिवार के दूसरे सदस्यों को भी हो सकती है मैलाओ गर्बावस्ता के दौरान थाइराइड हर्मोंज में संतुलन देखा जाता है क्योंकि इस समय मैलाओं के शरीर में कई हर्मोनल बदलाओं आते हैं। आपका प्रिशन साथ है थाइराइड होने के क्या संकेत हो सकते हैं। आपका उतरे घबरहाट होना, चील चील आपन हो जाना, अधिक असीना याना, हाथों का कापना, बालों का पतला होना, इवंग जड़ना, नीद ना आने की परिशानी, मांसपेसियों में कमजोरी इवंग दर्द रहना, दिल की दर्कन का बढ़ना, बहुत भूक लगने के बा करना, अन्फियूज रहना, सोचने समझने में अस्वमर्थ होना, आपका प्रस्न है आठ है, थाईराइड में किन चीजों का सेवन करना चाहिए, आपका उतरे थाईराइड रोग में कौम बसा वाले आहारे का सेवन करें, ज्यादा से ज्यादा फ़लों या सब्जियों को बोजन में सामिल करें, विसेश हरी पत्यदार सब्जियों का सिवन करें, इने में उचित मातरा में आईरन होता है, जो थाईराइड के रोग्रियों के लिए फायदे मंद हैं, पोसक ततों से बरफूर बोजन करें, मिनरल्स और विटामिन से इत बोजन लेने से करने में मदद मिलती है, आयोडीन इताहार का सिवन करें, नट्स जैसे बदाम, काजु और सूरज मुखिक के वेजों का अधिक सिवन करें, इने में कोपर की परियापत मतरा होती है, जो थाईराइड में फायदे मंद होता है, आपका प्रस्न हाठ है, थाईराइड में किन जो का सिवन करना चाहिए, आपका उत्तर थाईराइड के घरेलू, उपचार के अंतरगत, दूद और दाई का अधिक सिवन करना चाहिए, थाईराइड के घरेलू, इलाज के लिए आप विटामिन ए का अधिक सिवन करें, इसके लिए आप काजर खा सकते हैं, साबुत अना बनाते हैं यह थाइराइड में एंसर को बनने से भी रोकता है गेहूं और जुआर का सेवन करें आपका प्रस्ण नौ है बच्चों को थाइराइड कैसे होता है आपका उतर अधिकान से समय बच्चों को होने वाला MTC आनुबांसी को प्रविक्ति से जुड़ा होता है आपका प्रस्ण दस थाइराइड कितने प्रकार का होता है आपका उतर थाइराइड मुक्य रूप से चार प्रकार का होता है जो निमन लिकी थे आपका नमर एक हाइपो थाइराइड दिजम थाइराइड या थाइराइड का कारण है जो थाइराइड कि में थाइराइड हर्मोन की कमिप की कारण होता है हाइपो थायराय डिजम थायराइड मुख्य रूप से चोटे बचों में देखने को मिलता है जिसका इलाज दवाईयों के माधियन से संभाव है आप नमर दो हाइपर थायराय रोय डिजम थायराइड यह अन थायराइड जो थायराइड ग्रंती में अत्रिक्र टीशू के निर्मार होने की कारण होता है हाइपर थायरोय डिजम थायराइड में हर्मोन की अधिक्ता हो जाती है आप नमर तीन गोईटर थायराइड इससे आम वाचा में गेंगा रोड का जाता है जो मुखे रूप से सरेर में आयोडीन की कमी के कारणों होता है। गोईटर से पिडित ब्यक्ति को डक्टर आयोडीन की दवाई देती है जिसकी बज़े से आयोडीन की मातरा समाने हो जाती है। आपका नम्मर चार है थाइराइड कैंसर या थाइराइड का सबसे गंबीर और अंतिव प्रकार है जिसे का इलाज कीवल सर्जर के माध्यां से ही संभव है थाइराइड कैंसर उसी स्थिति में होता है जब थाइराइड गिनंजी गांट बन जाती है दन्यवाद दोस्तों हमारी वीडियो आप लोगों को देखने के लिए दोस्तों यदि हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई है तो प्लेज इसे लाइक, सब्सक्राइब, सेर, कमेंट जरूर करके जाएं पिर मिलेंगे अगले वीडियो में